क्या सोशल मीडिया चलाना और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा? सोशल मीडिया को गवर्न करने के लिए सरकार और कड़े रूल लाने जा रही है, इस बारे में आईटी मिनिस्टर ने कहा है। राज्यसभा में कुछ सवाल पूछे गए सोशल मीडिया रेगुलेशंस को लेकर। सवाल ये थे कि वुमेन प्रोटेक्शन को लेकर सोशल मीडिया पर क्या किया जा रहा है, उसके अलावा सोशल मीडिया यूज़ को लेकर क्या कोई नए कानून आने जा रहे हैं। इनके जवाब में जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, उन्होंने राज्यसभा में ये कहा कि और भी कड़े रूल्स लाए जा सकते हैं अगर हाउस में कंसेंसस बनता है तो। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि जब भी सरकार सोशल मीडिया को रेगुलेट करने के लिए कड़े कानून लाने लगती है, उस समय ऑपोजिशन ये कहती है कि ये freedom of speech and expression के अगेंस्ट है। ऐसा नहीं है। कानून लाने की ज़रूरत इस वजह से है ताकि सोशल मीडिया को भी एक सेफ स्पेस बनाया जा सके। ऑलरेडी आप जानते हैं कि जो नए आईटी के कानून आए थे सोशल मीडिया के को गवर्न करने के लिए, उसमें कानूनों में जो इंटरमीडियरीज थे और बड़े प्लेटफॉर्म्स थे, जैसे कि फेसबुक हो, ट्विटर हो, व्हाट्सएप हो, उन सभी को ये कहा गया कि वो अपना ग्रीवेंस ऑफिसर भी अपॉइंट करें, अपनी मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट भी शेयर करें और उसके साथ साथ में आ, इंडिया में कोई ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट उन्हें करना था ताकि कोई भी अगर कंप्लेंट आती है, चाहे वो कंप्लेंट पुलिस की तरफ से हो, आम व्यक्ति की तरफ से हो, सरकार की तरफ से हो, उन कंप्लेंट्स का भी निपटारा हो सके। पहले ये मुमकिन नहीं हो पाता था क्योंकि जो हेडक्वार्टर्स थे इन सभी प्लेटफॉर्म्स के, वो अपनी अपनी रिस्पेक्टिव कंट्रीज में थे, उस वजह से मुश्किल हो जाता था कि इंडिया में अगर इनके यूजर्स को कोई कंप्लेंट फाइल करनी है तो उनके पास अक्सर ऑप्शन नहीं होता था कि वो कंप्लेंट फाइल कैसे करें। अगर आज के फैसले की बात की जाए तो ये सवाल भी पूछा गया, भारतीय जनता पार्टी के सुशील कुमार मोदी ने यह सवाल पूछा कि क्या वो वेबसाइट्स जो जानबूझकर महिलाओं को टारगेट करती हैं, उनको लेकर क्या एक्शन सरकार ने लिया है। तो उसका जवाब में भी ये बताया गया कि एक ऐप थी जिस ऐप में खास तौर पर मुस्लिम वुमेन जो हैं उनकी तस्वीरों का इस्तेमाल किया जा रहा था गलत तरीके से, तो उस ऐप को लेकर भी इमीडिएटली ये बताया गया कि प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन जो है वो हमारे सोशल कॉन्स्ट्रक्ट में है, वो करना हमारा फंडामेंटल ड्यूटी है। इसके इसके चलते आईटी मिनिस्टर ने कहा कि जब उस ऐप के बारे में मालूम चला तो इमीडिएटली एक्शन उस केस में भी लिया गया। लेकिन अक्सर देखने को ये मिलता है कि सोशल मीडिया को अकाउंटेबल बनाने के लिए जब भी कोई कदम उठाए जाते हैं तो ये कहा जाता है कि ये freedom of speech and expression के अगेंस्ट है, जबकि ऐसा नहीं है। हमारी फ्यूचर जनरेशन्स की प्रोटेक्शन के लिए और साथ ही में महिलाओं की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सोशल मीडिया के रूल्स को स्ट्रेंथन किया जाए और इस मामले में सभी की कंसेंसस होनी चाहिए ताकि इस नई डायरेक्शन में आगे बढ़ा जा सके। उसके साथ साथ में वेरिफिकेशन प्रोसेस को लेकर पूछा गया कि सोशल मीडिया की फंक्शनिंग को लेकर क्या कोई वेरिफिकेशन का प्रोसेस है या आने वाला है, तो उसमें भी बताया गया कि अगर हाउस में, राज्यसभा में कंसेंसस बनता है तो आ, सरकार विलिंग है और कड़े कानून बनाने के लिए ताकि लोगों की प्रोटेक्शन हो सके, इस साइबर स्पेस को भी आ, सेफ बनाया जा सके। इसके साथ साथ में ये भी कहा कि ऑलरेडी अकाउंटेबिलिटी सोशल मीडिया में लाने के लिए बहुत सारे कदम उठाए गए हैं। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी जो है सरकार अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स में, में वो भी कदम उठा रही हैं एजेंसीज के साथ मिलकर। कोई भी इंफॉर्मेशन अगर मिलती है सोशल मीडिया के ऊपर तो उसके ऊपर तुरंत एक्ट किया जाता है। एक फ्रेमवर्क जो साइबर क्राइम का भी अक्रॉस द कंट्री चल रहा है उसे भी रिपोर्ट किया जा रहा है, साइबर क्राइम केसेस को भी सॉल्व किया जा रहा है। और साथ साथ में ये भी कहा गया कि इमीडिएट एक्शंस उन केसेस में लिए जा रहे हैं जो भी केसेस सरफेस पर आते हैं। उसके साथ साथ में सोशल मीडिया को लेकर ये भी कहा कि सोशल मीडिया पर पॉलिटिकल कंटेंट को कर्ब किया जाना हो। अब ये अटकलें लग रही हैं कि अगर रिस्ट्रिक्शंस आती हैं तो किस तरीके की रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं। उसमें ये अज्यूम किया जा रहा है कि एक रिस्ट्रिक्शन इस मामले में होंगी। ग्रीवेंसेस को लेकर तो ऑलरेडी नए IT rules में कंफर्म कर दिया गया है कि रिस्ट्रिक्शन हो सकता है सोशल मीडिया पर जिस तरीके से न्यूज़ प्रोवाइडर्स काम कर रहे हैं उन पर भी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं, पॉलिटिकल कंटेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा, जा सकती हैं, जो पिछले दिनों देखने को भी मिला कि जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल स्पैम मैसेजेस करके पॉलिटिकल कंटेंट लोगों तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे थे, उन अकाउंट्स को भी व्हाट्सएप ने बैन किया। तो पॉलिटिकल कंटेंट को कर्ब करने की कोशिश की जा सकती है। जहां तक महिलाओं की सुरक्षा की बात आती है तो उसके लिए और कदम उठाए जा सकते हैं। और वेरिफिकेशन की, आप जब रजिस्टर कर रहे हैं किसी के ऊपर तो वेरीफाइड अकाउंट्स हो, फेक प्रोफाइल से बचने के लिए, बॉट से बचने के लिए और भी कई सारे कदम उठाए जा सकते हैं। लेकिन this is assuming. इस समय तो केवल IT minister ने कहा है कि अगर ज़रूरत पड़ती है और अगर सभी की सहमति होती है तो और ज़्यादा कड़े कानून बनाए जा सकते हैं, जिन कड़े कानूनों का नतीजा ये निकलेगा कि सोशल मीडिया को सरकार का ये कहना है कि सेफर बनाया जाएगा, लेकिन वहीं उनका ये भी कहना है और इसी बात पर ऑपोजिशन भी ये कहती है कि आप सोशल मीडिया अभी तक एक फ्री स्पेस है। फ्री स्पेस का मतलब यही कि अभी आम आदमी कोई भी अगर सोशल मीडिया चलाना चाहता है तो उसके लिए मुश्किल नहीं है, फेसबुक पर अकाउंट बनाना मुश्किल नहीं है, फेसबुक पर लाइव करना मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर और कानूनों को स्ट्रिक्ट किया जा सकता है उसका नतीजा ये निकल सकता है कि आम आदमी के लिए सोशल मीडिया एक्सेस करना, उसे चलाना, वो उसका इस्तेमाल करना और ज़्यादा मुश्किल हो जाता हो सकता है। और वहीं ऑलरेडी अगर देखा जाए तो फेसबुक की पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि फेसबुक का जो यूज़र डेटा है उसने ये दिखाया कि फेसबुक के यूज़र्स लास्ट ईयर में कम हुए हैं बढ़ने की जगह। जनरली ट्रेंड यही देखा जा रहा था कि फेसबुक के यूज़र्स बढ़ते जा रहे थे, लेकिन पहली बार फेसबुक का नाम जैसे मेटा हुआ है, फेसबुक कंपनी ने अपनी कंपनी में कई सारे चेंजेस लाए हैं, तो उनका कहना पहली बार यूज़र्स में एक ड्रॉप देखने को मिला है। तो सोशल मीडिया एक ऐसा स्फेयर है जिसमें कई सारे चेंजेस आने वाले समय में आ सकते हैं, लेकिन वहीं सरकारें भी मन बनाकर बैठी हैं कि इस समय जिस तरीके से फ्री हैंड चल रहा है सोशल मीडिया पर, इस फ्री हैंड को भी कहीं ना कहीं रेगुलेट करने की ज़रूरत है और उसको लेकर अगर नए कानून बनाने पड़ेंगे तो उसके लिए सरकार तैयार है।